नमस्कार साथियों, गौरव ज्ञान धारा में आपका स्वागत है। मंदिर वाली क्लासेस अपनी कंटिन्यू चल रही थी और अकॉर्डिंग टू पशु परिचर के लेवल के अनुसार ही चल रहे हैं। और जब पशु परिचर के लेवल के अनुसार अपना एक बार सिलेबस कवर हो जाएगा, फिर अपन जो है स्टेप बाय स्टेप दायरा बढ़ाएंगे भी, ठीक है। टेस्ट सीरीज में आप देखोगे तो काफी सारे आपको अच्छे प्रश्न भी मिलते हैं, क्योंकि अपन धीरे धीरे दायरा बढ़ाएंगे। कारण क्या है, स्टेप वाइज स्टेप चलते हैं ना तो गिरने का डर नहीं रहता। यदि आप सीधी छलांग लगाने की कोशिश करोगे तो गिरने की संभावना रहती है। तो अभी क्या है, नए विद्यार्थी बहुत सारे हैं और जो इस भर्ती का लेवल है उसके अनुसार अपन स्टेप बाय स्टेप चलते चलेंगे और बहुत बढ़िया तरीके से आप लोग जो है अच्छी कंडीशन में आ जाओगे। मच्छर कहां से घूम रहा है अरे अरे तू मत आ अभी, बाकी स्टूडेंट को पढ़ने दे, ठीक है। चलो भाई, तो राजस्थान के प्रमुख मंदिर की ये तीसरी क्लास है, पार्ट थ्री। जैसे ही क्लास आप देख लेते हो, नोट्स बना लेते हो, पढ़ लेते हो, उसके बाद में उसे याद करें, ठीक है। मैं वैसे क्लास में याद करवा देता हूँ काफी चीजें, लेकिन जो है आप एक बार अच्छे तरीके से रीडिंग किया करें, उसके बाद में आप लोग जो है धीरे धीरे रिवाइज रिवाइज कैसे करना है उसका एक वीडियो बनाऊंगा मैं आप लोगों के लिए कि रिवीजन के क्या तरीके हैं और कैसे बना करना चाहिए, उसका एक अलग से वीडियो बना दूंगा ताकि आप उस तरीके से रिवाइज करते हुए चीजों को आगे बढ़े। आज अपनी ये छियासठवीं क्लास है और अपने जो ओपीडी चैनल है ना उस पे आप लोगों की एक बहुत बड़ी शंका का समाधान मैंने डाला है। बहुत सारे विद्यार्थी निरंतर पूछ रहे हैं, सर पशु परिचर में विषयवार बताओ, कितने प्रश्न कहां से पूछे जाएंगे, अंक विभाजन बताओ, एसएसटी में क्या पढ़ना है वो बताओ, ये फलाना टीम का। तो मैंने ओपीडी पे एक वीडियो बनाकर अभी कुछ समय पहले ही डाल दिया है, वो देख लेना। वहां पे डालने का कारण यह है कि एक तो वो चैनल भी विद्यार्थियों के ध्यान में आ जाए और वो उससे जुड़ जाए, क्योंकि बहुत जल्द उस पर अपन एमसीक्यू बैच शुरू करने वाले हैं निःशुल्क। वैसे वस्तुनिष्ठ की क्लासेज आप लोगों को समय समय पे दी जा रही है उस पर। दूसरी बात कि यहाँ पे अपने GGD पे क्लासेस का शेड्यूल कंटिन्यू है, तो यहाँ पे जो है ये शेड्यूल में बैठ नहीं रहा था तो वहां पे दिया है, तो वो भी अपना ही चैनल है, देख लेना। और जो नए जुड़े हुए हैं वो सब्सक्राइब कर लेना ओपीडी को भी, ठीक है। चलो अब करते हैं अपन इस क्लास को शुरू। सबसे पहली स्लाइड आप लोगों के सामने ये रही। देखो जो इंपॉर्टेंट है, जो इंपॉर्टेंट नहीं है, सारी चीजें मैं आप लोगों के क्लियर करके चल रहा हूं, तो बिल्कुल धैर्य के साथ में मोबाइल की स्क्रीन को करो आड़ा और देखो आराम से। मैं चाहूं तो आप लोगों को लाइव क्लास भी लेके आ सकता हूं, लेकिन मैं आधे घंटे की क्लास को डेढ़ घंटे की नहीं करना चाहता, और मैं ये भी नहीं चाहता कि मेरा भी ध्यान डिस्ट्रैक्ट हो और आप लोगों का भी डाइवर्ट हो, इसलिए अपन इसी पैटर्न पे चलेंगे और यही मेरी शैली है, ठीक है। पढ़ने पे फोकस करना है, मेन चीज क्या है, पढ़ने पे फोकस करना है, याद करने पे, मटर सटर नहीं करने अपन को, बातें नहीं करनी है, ठीक है। तो पढ़ने पे फोकस करना है। आओ सबसे पहले पढ़ते हैं अपन सूर्य मंदिर। सबसे पहले तो ये बता दूं, सूर्य मंदिर जो है लगभग आपको कई जगह देखने को मिलेंगे। जैसे प्रसिद्ध जो है झालरापाटन झालावाड़ का है, इसके अलावा रणकपुर जैन मंदिर में भी है, इसके अलावा जैसे बसंतगढ़ शिलालेख है ना सिरोही में, वहां पे भी एक प्राचीन सूर्य मंदिर है। और भी जगह आप लोगों को सूर्य मंदिर देखने को मिलेंगे।
तो जहां पे जो जैसा प्रश्न बने उसके अनुसार अपने को करना है। यहां सूर्य मंदिर की विशेषता यह है कि घुटनों तक जूते पहने हुए यहां पे सूर्य भगवान की प्रतिमा है। कहां है? झालरा पाटन। ये झालरा पाटन जो है ना साथियों, इसे घंटियों का शहर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? घंटियों का शहर, सिटी ऑफ बेल्स। एक तो है सिटी ऑफ बेल्स, एक है सिटी ऑफ स्टेप वेल्स। लोग कंफ्यूज होते हैं। सिटी ऑफ बेल्स यानी कि घंटियों का शहर। बेल्स किसे कहते हैं? घंटियां बजती है। यहाँ पे इतने मंदिर है कि शाम होते ही चारों तरफ घंटियां ही बजती है, क्योंकि आरती का समय होता है, चारों तरफ घंटियां बजती है। कोई अनजान आदमी चला जाए तो कहे ये तो घंटियों का शहर है। ऐसे ही इसका नाम पड़ा सिटी ऑफ बेल्स, घंटियों का शहर, ठीक है। और सिटी ऑफ स्टेप वेल्स बावड़ियों का शहर है। स्टेप वेल्स किसे कहा जाता है? बावड़ियों का शहर, वो बूंदी है। तो यहाँ पे थोड़ी थोड़ी चीजें अपन साथ साथ क्लियर करते हुए चले, ताकि छोटे छोटे प्रश्न जो वहां पे पूछे जाते हैं वो सही होकर अपने को आगे ले जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ झालरापाटन में ये सूर्य मंदिर कहाँ है? झालावाड़ जिला है, और झालावाड़ के झालरापाटन में। ये झालावाड़ और झालरापाटन है ना, एक चीज और बताऊं, झालावाड़ प्लस झालरापाटन, झालरापाटन ये ट्विन सिस्टर कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? ट्विन सिस्टर, जुड़वा बहनें। ये शहर ट्विन सिस्टर यानी कि जुड़वा बहनें भी कहलाती है। तो जो क्लास लगाते हैं, अब उसमें क्लास में आप लोगों को निश्चित रूप से काफी सारी चीजें समझाई जाती है और याद भी हो जाती है। अब यही चीज मैं बुक में डाल के जो है बुक को नहीं बढ़ाता कि ये चीज वहां पे एक एक चीज कैसे डालें। बुक में वही चीज आती है जो उस टॉपिक के रिलेटेड है, जो एग्जाम के रिलेटेड है। तो एग्जाम के अनुसार जो पकड़ करनी है वो वहां से भी की जा सकती है, और साथ साथ में ये भी समझना जरूरी है। इसीलिए मैं कई बार विद्यार्थियों को कहता हूं, आप कंपेयर मत किया करो कि सर क्लास का अगर हूबहू क्लास का ही मैटर उसमें देना हो तो फिर बुक की क्या अहमियत, या बुक का ही मैटर यहां पर पढ़ाना है हूबहू तो फिर क्लास की क्या अहमियत। हर चीज की एक अहमियत है और हर चीज का आप लोगों को फायदा उठाना है, ठीक है। इसलिए थोड़े सी मैच्योर बनना। और इसे पद्मनाभ मंदिर के नाम से भी जाना जाता है, जो आप लोगों को पूछने की थोड़ी कम संभावना है, लेकिन अपने नजरों बाहर निकल गया तो आप जो है गलत नहीं करके आओगे। अब देखो इस, स्पेशली क्या पूछा जा सकता है, सूर्य मंदिर, और यहाँ पे जो है सूर्य प्रतिमा, एक लिख देना। एक तो ये ध्यान रखना, इसे सात सहेलियों का मंदिर भी कहते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है, ठीक है। पद्मनाभ मंदिर तो मैं इतना श्योर नहीं हूं कोई पूछे या नहीं पूछे, लेकिन ये यहां से प्रश्न बना तो ये जरूर पूछ सकते हैं। और क्या ध्यान रखना है, सूर्य भगवान की जो प्रतिमा है वो घुटने तक जूते पहने हुए, घुटने तक जूते पहने हुए प्रतिमा है। पूरा लिख लेना आप, मैंने बोल के पूरा बताया है, आप पूरा लिख लेना, ठीक है। आओ आगे, शीतलेश्वर महादेव मंदिर, ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है, ये झालरापाटन में है, और इसको पूछने का पैटर्न क्या है एग्जामिनर का, राजस्थान का पहला तिथि अंकित मंदिर कौन सा है? ये पैटर्न है। क्या पूछा जाता है? राजस्थान का पहला तिथि अंकित, ज्ञात तिथि अंकित होगा, और भी होंगे लेकिन ज्ञात नहीं है। ज्ञात यही है पहला तिथि अंकित। अच्छा, तिथि अंकित है, यहाँ पे पहली ही लाइन की पहला तिथि अंकित है। अब तिथि जो है याद करनी है अपन को, तो सबसे पहले लिखना छह और इसको उल्टा करोगे, इसको उल्टा करके लिखते हैं तो क्या होता है नौ, लिखने में उल्टा करते हैं तो, और नौ से जस्ट पहले क्या आता है एट, तो सिक्स एट नाइन ईस्वी, ये तिथि अंकित है इस पे, ये तिथि अंकित है। तो तिथि अंकित मंदिर पूछे तो ध्यान रखना है कि ये अपने शीतलेश्वर महादेव मंदिर, और ये पूछे शीतलेश्वर महादेव, शीतलेश्वर सिक्स से शुरू करना है, सिक्स सिक्स का उल्टा नाइन और एट पहले आ गया ईस्वी। ओके, दैट्स ऑल। आओ, अरे यहाँ पे क्या है, अर्धनारीश्वर मंदिर है। ये क्या अर्धनारीश्वर मंदिर कहलाता है? अर्धनारीश्वर रूप किसके जाना जाता है? शिव पार्वती। कौन जाने जाते हैं? शिव पार्वती, माता पार्वती और भगवान शिव जो है अर्धनारीश्वर रूप में, आधा शरीर नारी का, आधा शरीर पुरुष का, तो अर्धनारीश्वर मंदिर के रूप में ये जाना जाता है। यहाँ पे पास में ही निकलती है चंद्रभागा नदी, तो ये पूछ ले कि कहां, कौन सी नदी के किनारे, तो चंद्रभागा नदी के किनारे, ठीक है। इसीलिए चंद्रभागा से ही देखो यहाँ पे आया चंद्रमौलेश्वर मंदिर भी कहते हैं। कितने प्रश्न आए और इतने शॉर्ट में याद करने हैं, ज्यादा अब ये भी मैं तो कह रहा हूं ये भी डिटेल है और इससे ज्यादा लोड नहीं लेना है। देखो क्या है, शीतलेश्वर सिक्स एट नाइन, सिक्स का उल्टा नौ, एट बीच में आ गया, क्लियर, याद हो गया। इसे चंद्रभागा नदी के किनारे और चंद्रमौलेश्वर मंदिर भी कहते हैं। और चंद्रमा किसके सिर पर सुशोभित है? शिव जी के, तो ये अर्धनारीश्वर प्रतिमा है। हो गया याद। यहाँ पे सात सहेलियां पढ़ा था अपन ने, और सात सहेलियां सूर्य मंदिर को कहा जाता है, पद्मनाभ मंदिर भी कहते हैं, ठीक है। चलिए अब आगे आओ, यहां से ये थोड़ा सा मिटा देता हूं। देखो अब आगे आओ, ये जो मंदिर है त्रिनेत्र गणेश मंदिर, जो पूरे राजस्थान में तो क्या पूरे भारत के अंदर प्रसिद्ध है। इस नाम से ही पूछा जाता है त्रिनेत्र गणेश मंदिर कहाँ है। वैसे तो त्रिनेत्र भगवान कौन से होते हैं? भगवान शिव होते हैं। तीसरा नेत्र तो खुल जाए तो हालत खराब है। तो ये त्रिनेत्र गणेश मंदिर जो है वो रणथंभौर में है, ठीक है। और रणथंभौर कहाँ है? रणथंभौर है आपके सवाई माधोपुर में। कहाँ है? सवाई माधोपुर में। यहाँ गणेश जी के मुख की पूजा की जाती है। देखो हाथ पैर वगैरह कुछ भी नहीं, मुख की पूजा की जाती है। यहां से भी आप देख सकते हो। और ये देखो ये तीसरा नेत्र दिख रहा है, ये दो नेत्र तो है ही, तीसरा नेत्र यानी कि ये त्रिनेत्र गणेश मंदिर है। और ये राजस्थान का सबसे प्राचीन गणेश मंदिर भी माना जाता है। इस मंदिर के बारे में मान्यता है कि जहां पे भी कोई विवाह फंक्शन शादी वगैरह हो रही है, अभी बहुत शादियां हैं वैसे, ठीक है, जिमणे रो आनंद ले रिया सब जना, ठीक है, तो शादी वगैरह होती है तो पहली पत्रिका गणेश जी के, पहली जो है पूजा गणेश जी के और पहली पत्रिका गणेश जी के रखी जाती है और इन त्रिनेत्र गणेश जी के रखी जाती है। अब राजस्थान के हर कोने से यहाँ पे जाए पहले और फिर रखे, इतना तो संभव हो नहीं जा, हो नहीं पाता। तो मारवाड़ी में एक शब्द है हमें पगे, ठीक है, हमें पगे पत्रिका मेल दे, जोत भी हमें पगे कर दे। भगवान भी जो है श्रद्धा रा भूखा है, मान रा भूखा है, ए भी मान ले के हाँ भगत याद करियो है, हमें पगे अपारे स्वीकार है, एक्सेप्टेड करो पंडितो बढ़िया, की नहीं थारे की विघ्न नहीं आवे, तो विघ्न हरता है ये तो वैसे भी। तो महा ये जो अपने गणेश जी त्रिनेत्र गणेश जी मंदिर रणथंभौर सवाई माधोपुर, ये भी पूछ सकते हैं कौन से अभ्यारण्य के अंदर, तो रणथंभौर ही अभ्यारण्य है, बाघ अभ्यारण्य है, ठीक है। आओ आगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे एक प्रश्न बना था, क्या प्रश्न बना था वो भी बताता हूं। घुष्मेश्वर महादेव मंदिर, क्या घुष्मेश्वर महादेव मंदिर, ये है सवाई माधोपुर में, ठीक है, सवाई माधोपुर के सिवाड़ में है, सवाई माधोपुर के सिवाड़ में ये मंदिर बना हुआ है। इसमें क्या है कि ये जो है शिवलिंग डूबा रहता है यहाँ पे पानी के अंदर, और यहाँ सामने देखो कांच लगा हुआ है, इस कांच में दर्शन होते हैं, तो एक तरीके से ये अंदर घुसा हुआ है, तो घुष्मेश्वर महादेव मंदिर, ठीक है। एक तो ये प्रश्न जो बना था राजस्थान में कौन सा मंदिर बारहवें ज्योतिर्लिंग के रूप में जाना जाता है, ये प्रश्न था, बारहवां ज्योतिर्लिंग के रूप में ये जाना जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, बारहवें ज्योतिर्लिंग के रूप में सवाई माधोपुर का घुष्मेश्वर महादेव मंदिर, और यहां से बन गया तो गलत होने वाला नहीं है। ले भाई स्क्रीनशॉट, पहली स्लाइड याद, अपना काम तो याद करवाना है, तो पहली स्लाइड होगी याद। ओ नेक्स्ट स्लाइड मत चलना। हाँ भाई पढ़ रहे हो ना नियमित, ये नहीं के दो क्लास देखो ने पिछ बाका फाड़ो ने, एडो नहीं करना है काम, ठीक है। रेगुलर पढ़ना है तो कंटिन्यू, नौकरी लेनी है तो कंटिन्यू पढ़ना पड़ेगा। हाँ मजाक करने कोई मजे लेने आ जाए बात अलग है, क्योंकि पढ़ने वाले बहुत है। आपको लगे कि हम दो चार दिन नहीं पढ़े क्या फर्क पड़ेगा, एग्जाम तो होगा जब होगा, नहीं, आप दो चार दिन नहीं पढ़ोगे तो आप दो चार दिन पीछे रह गए उससे जो नियमित पढ़ रहा है, बस इतने में खेल खत्म हो जाता है। इसलिए नियमित पढ़ना सबसे बड़ी ताकत होती है। मुझे याद है मेरा रीट का एग्जाम था जिसमें मैंने टॉप की थी राजस्थान, तो रीट का एग्जाम था वो कोई डेट फिक्स नहीं थी, डेट देखो रीट की बहुत आगे खींच सकती है, ठीक है। मैंने तैयारी स्टार्ट की, उसके सवा साल बाद एग्जाम हुआ, लेकिन मैंने तैयारी जब शुरू की तब से 2015-16 की बात है, ठीक है, 2014 में, तो उसके बाद 2015 में तो तैयारी शुरू की थी, ये समझ लो, ठीक है, पहली जनवरी से ही।
तो उस समय है ना, मैं हर रोज ऐसे पढ़ता था जैसे कल एग्जाम है, यानी 15 से 17 घंटे डेली। अब कई जना कहे सर इतो थोड़ी पढ़ी जाए, पढ़ी जाए, पढ़ने वाले अभी भी पढ़ते हैं और सोचने वाले तो सोचते हैं ना इतो थोड़ी पढ़ी जाए, वो सोचते ही रह जाते हैं। उस समय जब मैं पढ़ता था तब भी सोचते थे लोग कि इतना थोड़ी पढ़ा जाता है, पढ़ा जाता है, पढ़ने वाला चाहिए। और वो पढ़ा हुआ ही यहाँ पे देखो आज भी जो है कई चीजें ऐसी आज भी जो है वो याद है। उस समय हम डिस्कशन बहुत करते थे और रिकॉर्ड था कि 5 सेकंड से ज्यादा डिले नहीं होगा, कहीं से कोई भी प्रश्न पूछो। रीट के अंदर आरएस तक का सिलेबस कवर कर लिया था, आरएस प्री तो बहुत बार दो बार निकाली भी, मेंस देने ही नहीं जाता था मैं, क्योंकि मेरा लक्ष्य वो था ही नहीं, मुझे उस तरफ जाना ही नहीं था, मुझे जो टीचिंग फील्ड में ही आना था। तो ये चीजें हैं जब आप नियमित पढ़ोगे, और सवा साल नियमित पढ़ने का नतीजा था कि राजस्थान के टॉपर्स की लिस्ट में शामिल था। तो बस यही है, जब नियमित पढ़ोगे तो सफलता झक मार के आएगी, सारी सफलताएं झक मार के कदम चूमेगी, लेकिन इसके लिए मेहनत तो करो। ऐसे ही नहीं कहा कि एक पत्थर तो तिब्बत से उछालो यारो, उछालो यानी कि वहां पे आपको मेहनत करने की जरूरत है, है ना। इन चीजों को यदि अंदर आत्मसात कर लोगे तो आपको किसी तरह के मोटिवेशन की आवश्यकता ही नहीं। आपका मोटिवेशन आप खुद बनोगे, क्योंकि आपको इतनी चीजें याद रहेगी, आपके अंदर इतना जोश जुनून जज्बा हो जाएगा। लेकिन उसके लिए जरूरत भाई पावड़ो बढ़ानो तो पड़ी ना भाई, कदम बढ़ाओ तो सही, नियमितता लाओ तो सही, फिर देखो सिटिंग पावर वगैरह सब बढ़ती है। आओ त्रिपुरा सुंदरी, इन्हें तुरतई माता भी कहा जाता है। क्या? तुरतई माता भी कहा जाता है। ये याद रखना कि इन माता जी को पीटी परेड बहुत पसंद थी। कैसे? पीटी परेड बहुत इन्हें पसंद थी। क्या गुरुजी वो क्या मामलो है? वो मामलो है कि पांचाल, पी से पांचाल और टी से त्रिपुरा, त्रिपुरा माता, तुरतई माता, ठीक है। तो ये याद कर लिया तो आप लोगों को याद हो गई। पांचाल जाति की कुल देवी और तुरतई माता कहते हैं। तलवाड़ा बांसवाड़ा के अंदर इनका मंदिर है, तलवाड़ा बांसवाड़ा के अंदर इनका मंदिर है। अगली बात समझ में, काले संगमरमर की मूर्ति है, बस काम पूरा। गोटिया अंबा, ये क्या लिखा हुआ है? गोटिया अंबा मंदिर। गोटिया अंबा मंदिर भी कहाँ है? बांसवाड़ा के अंदर। गोटिया अंबासवाड़ा यूं कर दो, याद करने तरीको है गोटिया अंबासवाड़ा डायरेक्ट ही। क्या हाँ गुरुजी वो तो याद रह जाइए, गोटिया अंबासवाड़ा, ठीक है भाई, गोटिया अंबासवाड़ा याद है कि गोटिया अंबा कहाँ है? बांसवाड़ा के अंदर। चैत्र अमावस्या को यहाँ पे मेला पड़ता है और पांडवों के वनवास से संबंधित रहा है, यानी कि पांडव जो है वनवास भी मिला था उन्हें, अज्ञातवास भी मिला था, तो उनके वनवास के समय में कुछ समय यहाँ पे भी रुके थे गोटिया अंबा, ठीक है। मेला कब पड़ता है? चैत्र अमावस्या को। और नेक्स्ट मंदिर ब्रह्मा मंदिर, कल या परसों की क्लास में एक ब्रह्मा मंदिर अपन पढ़ चुके हैं, कौन सा? पुष्कर वाला, आदि शंकराचार्य, ठीक है, पुष्कर वाला ब्रह्मा मंदिर पढ़ लिया।
एक मंदिर और आसोतरा का बहुत प्रसिद्ध है, आसोतरा बालोतरा के अंदर ब्रह्मा मंदिर, ठीक है। राजपुरोहित समाज का तो बहुत बड़ा तीर्थ स्थल है वहां, खेतेश्वर धाम, ठीक। और एक जो है ये ब्रह्मा मंदिर बांसवाड़ा वाला, ये बांसवाड़ा वाला जो है वो छिंच के अंदर है। कहाँ है? छिंच बांसवाड़ा के अंदर है और बारहवीं सदी में ये निर्मित है। कहा जाता है कि महारावल जगमाल द्वारा ये निर्माण करवाया गया था इसका, ठीक है। तो ये याद नहीं भी रहे कोई दिक्कत नहीं, पशु परिचर के अनुसार तो आपको शायद ही ये पूछे, लेकिन बारहवीं सदी में निर्मित था ये याद रख लेना। इसमें ज्यादातर पूछा जाता है यही कि छिंच बांसवाड़ा के अंदर ब्रह्मा मंदिर है और परमारों से रिलेटेड रहा है, ठीक है, क्योंकि छिंच जो है ये अर्थुणा छिंच ये सब पास पास पड़ते थे और परमार शासक यहाँ पे बहुत शासन किया है इन्होंने, ठीक है। अर्थुणा, ये अर्थुणा भी जो है ना परमारों की राजधानी रही है और अर्थुणा जो है वो पहले उत्थुनक के नाम से जानी जाती थी। ये अर्थुणा नगरी जो है इसे उत्थुनक के नाम से जानते थे। ये भी कहाँ है? बांसवाड़ा के अंदर। और ये भी कैसी है? परमारों से संबंधित रही है। किससे? परमारों से संबंधित रहा है अर्थुणा क्षेत्र। ये लकुलिश संप्रदाय से संबंधित मंदिर रहा है। अब लकुलिश आया है यानी कि लकुलिश किसकी शाखा थी? लकुलिश शैव से संबंधित है, शैव शाखा शिवजी से संबंधित। ऐसा का ऐसा एक मंदिर लकुलिश संप्रदाय से संबंधित मैंने बताया था, बताओ कौन सा है? फालतू पंचायत या तो खूब करो थे चैट बॉक्स में, बताओ कौन सा है लकुलिश से संबंधित पढ़ाया था आप लोगों को, कितना याद है बताओ भाई। एक घूंट पानी पीता हूं, जितने देखा कितने लोग बताते हो। लकुलिश वाला पढ़ा चुका हूं मैं और दो तीन बार बताया है। हाँ कौन सा था? एकलिंग जी। कहा? कैलाशपुरी, बापा रावल से संबंधित लकुलिश। आयो याद आयो, ठीक है। परमार शासक, देखो परमारों की राजधानी रही है। परमार शासक मंडलिक के पुत्र चामुंड राय ने इसका निर्माण करवाया। ये मैंने मंदिर वाली क्लास टीचर वैकेंसी वाले बैच में पढ़ाई थी और बहुत कम जगह ये फैक्ट मिलता है, और ये मैंने पढ़ाई थी और बच्चों के सवाल बना था, बच्चे बहुत खुश हुए, इंप्रेस हो गए थे, अरे सर आपने पढ़ाया उसमें से आता है। भैया एग्जाम अप्रोच के अनुसार, और जब मेहनत कर, करनी ही है और पढ़ाना ही है, दिल से पढ़ाना है, सवाल तो बनेंगे, कहाँ जाएंगे सवाल आखिर में यही बनते हैं। चामुंड राय ने निर्माण करवाया, ये सवाल ऐसे का ऐसे पूछा था उस समय, वो सवाल जो है बहुत कम जगह देखने को मिला, लेकिन अपने क्लास से सीधा सीधा आया था, ठीक है। तो ये चीजें रहती है कि भाई मैं मेहनत करूंगा तो मुझे रिजल्ट निकल के मिलेगा, आप लोग मेहनत करोगे तो आप लोगों को रिजल्ट निकल के मिलेगा, आप लोग मेहनत करो तो आप लोग रिजल्ट कैसे दोगे सिलेक्शन के रूप में। तो ये चीजें सारी मेहनत के ऊपर रहती है, है ना। आओ किराणु मंदिर चलते हैं। किराणु मंदिर कहाँ है? सबसे पहली चीज बाड़मेर के अंदर एक गांव है हाथमा, ठीक है, इसके पास हाथमा के पास है। पहली चीज तो ये ध्यान रखना। दूसरी चीज ध्यान रखना, इस किराड़ू को किरात कूप के नाम से भी जानते थे, किरात कूप ये भी इसे कहा जाता था, इसका ही नाम था किराड़ू का। ये यहाँ पे क्या है, पाँच मंदिरों का समूह है। क्या है, पाँच मंदिरों का समूह है, जिसमें से देखो चार तो शिव मंदिर है और एक विष्णु मंदिर है, जिसमें से शिव मंदिर में से सोमेश्वर मंदिर सबसे प्रसिद्ध है। सोमेश्वर मंदिर सबसे मुख्य और सबसे प्रसिद्ध मंदिर के अंदर आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है किराड़ू मंदिर। और प्रश्न क्या बनता है पता है, राजस्थान का खजुराहो किस मंदिर को कहा जाता है? तो राजस्थान का खजुराहो कहा जाता है किराड़ू मंदिर बाड़मेर वाले को, ठीक है। और राजस्थान का मिनी खजुराहो भंडदेवरा बारा, अभी बारा के मंदिर आगे आएँगे, ठीक है। मेवाड़ का खजुराहो जगदम्बिका। अब खजुराहो, खजुराहो मंदिर जहाँ पे आएगा ना, एमपी के अंदर है खजुराहो, वैसे खजुराहो मंदिर जहाँ आएगा वहाँ पे ये ध्यान में रखना कि ये खजुराहो का मतलब है काम कला पर आधारित मूर्तियाँ, काम कला पर आधारित मूर्तियाँ मिली, ठीक है। और वैसे खजुराहो के अंदर जो मुख्य खजुराहो है ना एमपी के अंदर, वहाँ पे भी ग्रुप्स ऑफ टेंपल है, मंदिरों का समूह है। खजुराहो में कभी एक मंदिर नहीं होता, एक से अधिक मंदिर होते हैं, उन्हें ही खजुराहो की संज्ञा दी जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे भी ये चीजें ध्यान रखनी है, ठीक। क्या क्या चीजें आई कि पाँच मंदिरों का समूह है, चार शिव मंदिर, एक विष्णु मंदिर, हाथमा गाँव के पास है, किरात कूप कहते थे। परमारों के यहाँ पे, परमारों की ये प्राचीन राजधानी रही है ये भी। और सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज है वो ग्रीन में लिखी हुई है, राजस्थान का खजुराहो किराड़ू। अगली बात समझ ले, स्क्रीनशॉट बोर्ड पूरा भर गयो, ओके। देखो सारी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज, आप ये मत सोचना कि सर अपन जो है थोड़ा सा शॉर्ट पढ़ रहे हैं, शॉर्ट नहीं पढ़ रहे हैं, ये चीज क्लियर रखना माइंड में, शॉर्ट नहीं है, एग्जाम के अनुसार है। और मैं कई सारी चीजें बोल के कराता हूँ, और स्टेप बाय स्टेप जो है हर चीज का जब दायरा बढ़ाने का समय आएगा, मैं पढ़ा रहा किस तरीके से हूँ कि कोई मेरा छोटा भाई या कोई मेरी छोटी बहन या बड़े भाई या बड़ी बहन इस आस के साथ पढ़ रहे हैं, इस विश्वास के साथ पढ़ रहे हैं कि यहाँ से पढ़ा हुआ हमारे निश्चित रूप से जो है वो सफल बना देगा। अब पेड कोर्स लेके पढ़ लो भली, ठीक है, पेड कोर्स लेके पढ़ लो, आखिर में चीजें यही पढ़नी है और यही सिलेबस है और यही पूछा जाना है एग्जाम में। कुल मिला के चीजें क्या है याद करनी है बस। हमारे और पेड कोर्स में फर्क यही है, करवाते हम पूरा है, लेकिन यहाँ पे ये हर एक क्लास में मेहनत की जाती है और हाँ, फर्क यही है कि बस हमें पैसे लेने नहीं है, दामते हैं लोग, ठीक है, लेकिन हमें लेने नहीं है क्योंकि फिर वो जो विजन है वो धूमिल हो जाता है जिस विजन को लेके चले। तो बस ये विजन क्लियर है तो क्लियर है, आओ आप तो पढ़ो बस मजे करो ना। हल्देश्वर महादेव मंदिर कहाँ है? सिवाना। अब सिवाना वर्तमान में कहाँ आ गया? पेन कौन सी दूर है, ये मेरे एक ये कंफ्यूजन ही रहता है, पेन कौन सी दिखेगी। सिवाना वर्तमान में कहाँ आ गया? बालोतरा के अंदर।
बालोतरा नया जिला बना, सिवाना चला गया। बालोतरा के अंदर ये वही सिवाना है जिसे गढ़ सिवाना के नाम से जानते हैं। कहीं क्या है? गढ़ सिवाना, ठीक है, गढ़ सिवाना। अब सिवाना जो है वो जालोर के शासक, सिवाना के शासक चौहान जो जब शासक थे तब वो लिंक रहे हैं। सिवाना तो वैसे शरण स्थल ही है, बहुत जो है मारवाड़ के शासकों का मुख्य केंद्र रहा सिवाना, ठीक है। हल्देश्वर महादेव, वैसे ये हल्देश्वर महादेव है ना, हल्देश्वर की पहाड़ियां हैं यहाँ, क्या है? हल्देश्वर की पहाड़ियां हैं। अब मैंने यहाँ पे पहाड़ियां शब्द लिया है, यानी कि यहाँ पे पता है कितनी पहाड़ियां हैं? सात पहाड़ियां हैं हल्देश्वर की। मैं तो गया हुआ हूं, जब छोटा था तब थोड़ा थोड़ा ही याद है, क्योंकि मैं उस समय अनमोल के जितना था, अब अनमोल है जितनी, तो थोड़ा थोड़ा याद है। हल्देश्वर की सात पहाड़ियां हैं, वो पूरी करके हम जो है बहुत सारे हमारे आस पास पड़ोस वाले और सब गए थे, बहुत सारी फैमिलियां थी, फिर रात रुके थे वहाँ। कुंड था एक, केकड़े थे वहाँ, हिंगलाज माता का मंदिर था, महादेव जी का मुख्य मंदिर था, दाल रोटा चूरमा बनाया खायो, बस इतना याद है, ठीक है। तो ये चीजें जो है आपको ध्यान रखना है। अब यहीं पे देखो हम गए, यानी कि वो कहीं ना कहीं बहुत बढ़िया पर्यटन स्थल था, और राजस्थान का सबसे जबरदस्त पर्यटन स्थल कौन सा है? माउंट आबू। ये हल्देश्वर का जो पीपलूद नामक क्षेत्र है, पीपलूद हल्देश्वर महादेव, ये राजस्थान का लघु माउंट कहलाता है। यहीं पे क्या है? पीपलूद, ये लघु माउंट कहलाता है। एक ग्रीन माउंट और है, वो मेजा, मेजा बांध, ठीक है, भीलवाड़ा के अंदर, ये लघु माउंट कहलाता है। और ये छप्पन की पहाड़ियां हैं, जालोर, सिवाना, ये जो है ये अरावली का बेल्ट है, ये छप्पन की पहाड़ियां कहलाती है। तो छप्पन का मैदान कहाँ है? अरे प्रतापगढ़ बांसवाड़ा में। अरे भाई जी कितनी बार बतायो, तो ध्यान पड़ गो ना, चीज जहां पे आए वहीं पे क्लियर कर देनी चाहिए। तो ये हो गई। आओ आगे बढ़ो, पीछे नहीं रहना है, आगे बढ़ना है। अरे भाई मिट जा, थोड़ा सा ही मिटना। हाँ ये पीपलू दिख रहा है, ठीक है। अब देखो बंडदेवरा मंदिर, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बंडदेवरा भी, ठीक है। कोई भी ऐसी चीज स्लाइड में शामिल नहीं की जाती जो इंपॉर्टेंट नहीं होती। बंडदेवरा मंदिर कहाँ है? किशनगंज बारा। ये किशनगंज बारा जो है क्षेत्र सहरिया जनजाति के लिए जाना जाता है, सहरिया जनजाति। अरे बारह में तो सहरिया जनजाति बहुत है, 98% राजस्थान की जनजाति सहरिया जनजाति यहाँ है, ठीक है ना, जनजाति नहीं सहरिया जनजाति बारह के अंदर, इसलिए तो बारह को जो है काली हांडी के नाम से भी जाना जाता है। ये प्रश्न बनता है एग्जाम में, याद रखना। देखो निर्माण मेदवंशीय मलय वर्मा ने पूछे तो पूछे, नहीं तो शायद ही पूछे, लेकिन ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से पूछने की बहुत ज्यादा संभावना। हाड़ौती का खजुराहो या फिर इसे मिनी खजुराहो भी कहते हैं, मिनी खजुराहो भी कहते हैं। और खजुराहो मंदिर किसे कहा जाता है ये मैं स्पष्ट कर चुका हूं, कई बार किया है, ठीक है ना। तो या तो मिनी खजुराहो से आएगा या हाड़ौती का खजुराहो। हाड़ौती में कौन से क्षेत्र आ जाते हैं? बाबू झांकू, बाबू जाखो, बारह बूंदी झालावाड़ कोटा, ये हाडोती, ठीक है, हो गया क्लियर। तो ये बारह कहाँ है? हाडोती के अंदर, तो हाडोती का खजुराहो हो गया याद। आओ आगे, ब्रह्माणी माता का मंदिर या ब्राह्मणी माता का मंदिर भी कह सकते हो। ये कहाँ है? ब्राह्मणी माता का मंदिर सौरसेन। सौरसेन कहाँ है? बारह के अंदर, तो यहां लिख दो बारह, ठीक है। ये वही सौरसेन है। एक तो अपने केकड़ी का सौकलिया, पहले अजमेर में आता था, अब केकड़ी में। एक सौरसेन बारह और एक पश्चिमी राजस्थान। किस लिए जाना जाता है? अरे गोडावन के लिए जाना जाता है, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, राजस्थान का राज्य पक्षी। देखो देश का एकमात्र मंदिर जहां देवी के पीठ की पूजा, पूजा भी लिख सकते हो, श्रृंगार भी लिख सकते हो, क्योंकि पूजा होती है तो श्रृंगार तो हो गई, श्रृंगार किया जाता है। पीठ का मतलब क्या है? पृष्ठ भाग, पृष्ठ भाग पीछे का, ये वाला, ठीक है। तो पीछे का पीठ जो है इसकी पूजा की जाती है यहाँ पे, ध्यान रखना है। ब्रह्माणी माता का मंदिर जाला जालिम सिंह द्वारा यहाँ पे इस मंदिर में सीढ़ियां बनवाई गई। पूछे तो पूछे, बाकी यहाँ पे ये जो है ये इंपॉर्टेंट है इसके अंदर। आओ आगे बढ़ते हैं, चलो भाई आगे कौन सा है? गंगा मंदिर। देखो एक तो गंगा मंदिर, एक ऊषा मंदिर, एक लक्ष्मण मंदिर, तीनों ध्यान रखना है। कहां है? भरतपुर के अंदर है। कहां है? भरतपुर के अंदर, ठीक है। गंगा मंदिर कहां है? भरतपुर। निर्माण बलवंत सिंह ने करवाया और गंगा मूर्ति जो स्थापित करवाई अंदर वो ब्रजेंद्र सिंह ने करवाई है, जाट शासक ब्रजेंद्र सिंह। देखो भरतपुर और धौलपुर दो, भरतपुर प्लस धौलपुर, ये है ना, ये जाट रियासतें थी। कैसी? जाट रियासतें। जाट रियासतों से क्या मतलब है? जहां के राजा, जहां के शासक जाट थे। ऐसे देखते हैं अपन ज्यादातर क्षत्रिय शासक देखने को मिलते हैं, यहाँ के जो है राजा, यहाँ के शासक जाट थे, सूरजमल जाट, बदन सिंह, ठीक है ना। तो ये अब देखो ये एक बारह वाला मंदिर रह गया, सीताबाड़ी बारह, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि सहरिया जनजाति का मुख्य बिंदु है ये। ये कहाँ है? बारह के अंदर। सीता, लक्ष्मण और वाल्मीकि का मंदिर भी है। एक लक्ष्मण मंदिर मेन जो है वो भरतपुर के अंदर है, बताऊंगा। यहाँ पे भी सीता जी का, लक्ष्मण जी का और वाल्मीकि के मंदिर भी है बारह के अंदर। सहरिया जनजाति का कुंभ कहा जाता है इसे, तो बारह तो वैसे ही है ना, सहरिया जनजाति के लिए जाना जाता है। और सहरिया जनजाति अपने राजस्थान की एकमात्र जनजाति है जो आदिम जनजाति समूह के अंदर शामिल है, ठीक है। तो सहरिया जनजाति का कुंभ कहा जाता है। ज्येष्ठ अमावस्या को यहाँ पे मेला बढ़ता है। तो होगी पूरी बात दिमाग में बैठ गई, ले स्क्रीनशॉट ले भाई, आओ आगे। देखो पढ़ रहे क्या है अपन, बिल्कुल बढ़िया तरीके से। ऐसा भी नहीं है मैं आपको बहुत अंदर डिटेल डीप में नहीं लेके जा रहा, लेकिन चीजें जो है याद हो रही है। साथ साथ आप लोगों को बहुत सारी चीजें मैं बता रहा हूं ताकि हर चीज जो है अपने दिमाग में कंसेप्ट क्लियर हो और अपन उस तरीके से आगे बढ़े, ठीक है। आओ ऊषा मंदिर कहाँ है? बयाना। बयाना कहाँ है? भरतपुर में। कहाँ है? भरतपुर में, ठीक है। ये बयाना जो है ये सोनितपुर के नाम से भी जाना जाता था। क्या इसे सोनितपुर भी कहते थे। एक तो ये ध्यान रखना, एक ये ध्यान में रखना, ये नील की खेती के लिए बहुत प्रसिद्ध था बयाना क्षेत्र, ठीक है, समुद्रगुप्त वगैरह इनसे रिलेटेड ये रहा है। तो देखो निर्माण जो है इसका रानी चित्रलेखा द्वारा करवाया गया। इसी बाद में उषा मस्जिद में बदला है। यदि पूछ ले डिटेल में जाकर के किसने बदला, तो फिर ध्यान रखना इल्तुतमिश, इल्तुतमिश ने, ठीक है, कि किसने बदला। उषा उषा मंदिर था, उषा मस्जिद में बदल दिया तोड़कर, तो वो इल्तुतमिश ने बदला, ठीक है। अब देखो लक्ष्मण मंदिर, अभी अपन सीताबाड़ी में पढ़ा वहां भी है, लेकिन मुख्य मंदिर यह भरतपुर में है। क्यों है? क्योंकि ये भरतपुर के जो जाट शासक थे इनके कुल देवता के रूप में जाने जाते हैं लक्ष्मण जी, ठीक है, ये ध्यान रखना। देखो पुराना मंदिर जो है वो राजा बदन सिंह ने बनवाया और नया मंदिर बाद में राजा बलदेव सिंह ने। तो बदन और बदन के बाद में बल, बदन और बलदेव, बदन बलदेव, ऐसे ध्यान रखना, ठीक है। तो यहाँ पे ये ध्यान रखना। अब देखो किसके है ना, शरीर दर्द करता है बहुत सारा, जैसे कहीं परिश्रम किया है, मेहनत की है, काम किया है, तो बदन बलन दे आ भी हो सके, हम्म बलन समझते हो, यानी कि पीड़ा, तो बदन दुख रहा है तो पीड़ा हो रही है, तो बदन बलन दे, यानी कि बदन सिंह पहले है, फिर बलन यानी बलदेव, ठीक है। ये याद करने का तरीका है सिर्फ, बाकी कुछ भी नहीं। तो ये ऐसे भी याद कर सकते हो, ये अपने हो गया। तिलस्वा महादेव मंदिर ये कहाँ है? भीलवाड़ा। डायरेक्ट पूछने वाले प्रश्न ज्यादा है यहाँ। तिलस्वा महादेव मंदिर कहाँ है? भीलवाड़ा के अंदर। अब यहाँ पे है ना एक कुंड बना हुआ है, एक कुंड बना हुआ है यहाँ पे। ये मंदिर कौन फोन कर रहा है? यहाँ पे एक कुंड बना हुआ है और उस कुंड के अंदर जो पानी है, ऐसी मान्यता है कि उसके अंदर स्नान करने पे कुष्ठ रोग का निवारण होता है। मैंने क्या लिखा है यहाँ? ऐसी मान्यता है, यहाँ कुष्ठ रोगियों का इलाज होने की मान्यता है। यानी अपन दावे के साथ में नहीं कह सकते कोई चीज इसमें, क्योंकि धार्मिक आस्था का विषय है, मान्यता है बिल्कुल, लेकिन वैज्ञानिक फैक्ट आ जाते हैं। तो ऐसी मान्यता है, यहाँ पे माना जाता है कि यहाँ पे, यहाँ के सरोवर के जो पानी में स्नान करने से कुष्ठ रोग पे मतलब निवारण हो जाता है, इलाज हो जाता है, ऐसा चमत्कारी मंदिर माना जाता है, ठीक है। आओ आगे, सवाई भोज मंदिर। अब सवाई भोज जो थे ना, देवनारायण जी के पिता थे, देवनारायण जी के पिताजी, ठीक है। देवनारायण जी गुर्जर समाज के आराध्य देवता है, गुर्जर समाज के आराध्य देवता। तो सवाई भोज जो है वो भी गुर्जर समाज के आराध्य देवता है। वही पिता पुत्र, ज्यादातर मैंने आपको पहले भी कहा था कि ट्रक जैसे निकलती है तो पता चल जाता है कि गुर्जर समाज की ट्रक है। क्यों? क्योंकि वहां लिखा होता है, या तो बगड़ावत लिखा होता है, बगड़ावत के चौबीस भाई जो थे वो शहीद हुए थे युद्ध करते हुए, उनमें से एक सवाई भोज भी थे। तो वहां पे या तो ये लिखा होता है या फिर जो है सेडू खटाने, सवाई भोज, इस तरीके से लिखा होता है, या देवनारायण जी का लिखा होता है, या कुछ ऐसा ना ऐसा मिल जाता है जो अपने जीके में पढ़ रखा है, तब पता चल जाता है। जय जम्बेश्वर, जय जाम्भोजी, यूं मिल जाए तो ठा पड़ जाएगा ओ बिनोई है, ठीक है। बिनोई मतलब समझो बिश्नोई, भाई अब प्रेमचाल री भाषा में और बिनोइया री भाषा में यूं के बिनोई है, ये बोलचाल की आम भाषा में आ जाता है सब, बिनोई है, ठीक है, बिनोई है। मतलब ये क्या है कि ये बिल्कुल अपन व्यवहारिक होके पढ़े ना तो उसमें ऐसे है। अब बिल्कुल ऑफिशियली तो बिश्नोई पूरा कहना पड़ता है, लेकिन ये समझने की चीजें हैं, ठीक है। सवाई भोज मंदिर कहाँ है? आसिंद, और आसिंद भीलवाड़ा के अंदर ये सवाई भोज मंदिर है, ठीक है। खारी नदी के किनारे, बहुत अच्छा प्रश्न बनता है ये, खारी नदी के किनारे, और गुर्जर समाज का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है ये, ठीक है। ले स्क्रीनशॉट ले आओ। और इसी के साथ अपनी ये क्लास मैं इतना विश्वास के साथ कह सकता हूं, जो बिना स्किप किए देखता है और ध्यान से देखता है तन्मयता के साथ, उसे इस क्लास को देखने के बाद में वापस जो है देखने की आवश्यकता नहीं पड़ती। आप डायरेक्ट प्रश्न मिला के देख लेना, टेस्ट सीरीज के अंदर भी दे रखे हैं, चाहे कोई भी अभ्यास सीरीज आपके पास में है, चाहे कोई ऑब्जेक्टिव प्रश्न मिला के देख लेना, आप लोगों के प्रश्नों के उत्तर सही होने लग जाएंगे। बस ये चमत्कार है <laughs> कोई चमत्कार नहीं है। आप लोग जो है थोड़ा ध्यान से पढ़ लो ना तो अंदर बैठ जाएगा, कुल मिला के दिमाग में उतर जाएगा। और अपना काम यही है कि दिमाग में उतरे। पूरी टीम खड़ी है आप लोगों के लिए, और तो क्या करें है। साइंस के लिए मैं बहुत बार बता चुका हूं, लेकिन जो स्किप की बीमारी है ना बच्चों के, वो जाती नहीं है, और वो पूछते हैं सर साइंस। अरे मैं बहुत बार बताया मैंने, अब या तो आप एंड में देखते नहीं हो वीडियो, स्टार्ट में देखते नहीं हो, या स्किप करते हो। बहुत बार बताया कि साइंस टीचर जो है वो बोर्ड परीक्षाओं में व्यस्त है। मैं आप लोगों के लिए बेस्ट साइंस साइंस टीचर देना चाहता हूं। जैसे मैथ्स के आए हैं, ठीक है ना, मैथ्स के प्रमोद जी आए हैं, पशुपालन के नरसा आए, सब याद करवा रहे, बहुत मेहनत कर रहे, तो ऐसे ही साइंस के भी तो चाहिए ना। तो इसलिए थोड़ा सा धैर्य रखना जरूरी है, कुछ भी पीछे छोड़ेंगे नहीं। जब कहा है पूरा करवाएंगे तो पूरा करवाएंगे, कैसी चिंता है, कोई चिंता नहीं करनी। अब चिंता थे धके उन ले लो कि हाँ नहीं मैं तो करा चिंता, अरे साइंस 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 तो करो भले, जब तो होगी तभी होगी, है ना। मैं हर चीज के साथ में मैं खुद धैर्य के साथ बढ़ता हूँ, आप लोगों को भी कहता हूँ धैर्य रखना जरूरी है, क्योंकि जितना धैर्य रखोगे उतना शांत स्वभाव होगा, जितना शांत शांत स्वभाव होगा उतने आप दूरदर्शी बन पाओगे, दूर तक देख पाओगे। बस यही चाहिए, डेवलप करो ये अपने अंदर, ठीक है। तो बढ़िया, देखो टेस्ट सीरीज वगैरह दे रखी है, अभ्यास कर लेना, पुस्तक जिन्होंने नहीं ली है देख लेना, अवलोकन कर लेना जाके, बढ़िया लगे तो पढ़नी शुरू करो, नहीं बढ़िया लगती तो भी कोई दिक्कत नहीं है। मैं तो यही कहता हूं अवलोकन जरूर करो, क्योंकि राजस्थान की टॉप ट्रेंडिंग पुस्तक कोई भी ऐसे नहीं बनती। अवलोकन करो, बढ़िया जमती है, पढ़ो, ढंग से पढ़ो, क्योंकि इस बिल्कुल लेवल के अनुसार, और यहां से क्लास जरूर लगाना ताकि कई सारी चीजें और भी क्लियर होगी, ठीक है। अपन मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में, अगली क्लास में, तब तक के लिए राम राम, जय हिंद।